गार्डनिंग से रिलेटेड जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए Awesome Garden चैनल को और साथ ही प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि हमारी हर न्यू वीडियो की अपडेट आप तक पहुँच सके।
Camellia एक खूबसूरत फ्लावर प्लांट है जो कि बहुत ही सुंदर फ्लावर देता है, जिसका देखने में जो ऐसे लगते हैं जैसे गुलाब के फूल हों, लेकिन वो Camellia के होते हैं और साइज उनका पाँच इंच तक हो सकता है। आज हम Camellia के प्लांट की पूरी जानकारी मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि इसको कैसी मिट्टी चाहिए, इसको कैसी केयर चाहिए, ये कैसे प्रोपागेट हो सकता है और अगर फ्लावरिंग नहीं करता तो आपको क्या करना चाहिए, वो सभी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो सबसे पहले अगर आपने मेरा चैनल तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, वहां से आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सब्सक्राइब के बटन के पास बेल आइकन है उसको प्रेस करके आप अपने नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि आपको मेरे वीडियो की डेली अपडेट मिलती रहे। दोस्तों आप बने हुए हैं Awesome Garden यूट्यूब चैनल पर, मेरा नाम है राकेश। चलिए दोस्तों इस प्लांट के बारे में आपसे स्टार्ट करता हूं कि इसकी क्या क्या होते हैं। दोस्तों Camellia जो है उस, वो दो वैरायटी ज्यादातर उसकी आ, मिलती हैं, जिसकी एक तो बड़े साइज के फ्लावर होते हैं जिसको Camellia जैपोनिका बोलते हैं, और एक होता है जिसके लीफ भी छोटे होते हैं और फूल का साइज भी छोटा आता है, वो होता है Camellia ससनक्यूआ। दोस्तों ये जो पौधे हैं, ये सबसे पहले जैपोनिका के बारे में बात करूंगा। इस पे दोस्तों सर्दियों में और बरसात की स्टार्टिंग में फ्लावरिंग होती है। और दोस्तों जो home gardeners हैं, जो घर में अपने प्लांट्स लगाते हैं, उनके लिए एक अच्छा प्लांट है। दोस्तों सेकंड नंबर है Camellia ससंक्यूआ। दोस्तों ये पौधा जो है इसमें डार्क ग्रीन कलर के जो छोटे पत्ते होते हैं और फूलों का साइज भी छोटा होता है। इस पे पतझड़ में मतलब फैब के महीने में इस पे फूल आते हैं। ये वैरायटी काफी हार्डी होती है और इसमें बीमारियां बहुत कम आती हैं और जैपोनिका के मुकाबले ये ज्यादा टिकाऊ प्लांट है। दोस्तों इसकी जो वैरायटी है वो लगभग सौ के करीब हैं, जिसमें हाइब्रिड भी काफी आते हैं और देखने में जो काफी खूबसूरत लगते हैं। दोस्तों इस प्लांट के साइज की बात करें तो कई जगह ये प्लांट 6 से 15 फीट का लंबा हो सकता है एवरेज प्लांट, और ये जो इसकी चौड़ाई जो है वो पाँच से सात फीट की हो सकती है और छोटा जो होता है, छोटा प्लांट वो दो फीट तक हो सकता है और कई जगह पर यह काफी बड़ा हो जाता है जो कि 20 फीट तक हो सकता है। ये अलग-अलग वैरायटी में अलग-अलग इसके साइज होते हैं।
दोस्तों, इसकी जो शेप है वो ट्रायंगुलर शेप भी बनती है और एक एज ए ट्री लाइक, मतलब जैसे आप इसकी प्रूनिंग करते रहेंगे वैसा प्लांट बनता चला जाएगा। दोस्तों, इसकी फोलिएज की बात करें तो इसके पत्ते जो है हमेशा ग्रीन रहते हैं, चमकदार डार्क ग्रीन कलर के लीफ इसके होते हैं। फ्लावर की बात करें तो दोस्तों इसके बड़े साइज के फूल आते हैं, लगभग इसका साइज होता है फूल का पांच इंच और देखने में गुलाब के जैसे लगते हैं। कलर दोस्तों इसमें white, pink, red, yellow etcetera आते हैं। ग्रोथ दोस्तों इसकी ग्रोथ काफी धीमी होती है, जो कि एक फीट, एक साल में एक फीट ही ये प्लांट बढ़ता है, ज्यादा तेजी से ये नहीं बढ़ता। दोस्तों इसकी बात कर लेते हैं प्लांटिंग एंड ग्रोइंग कंडीशन की, कि इसको कैसा मौसम पसंद है, कैसा इसको क्या-क्या पसंद है। दोस्तों इसको ठंडा क्लाइमेट पसंद है, मतलब ये ठंडे एरिया का पौधा है तो ठंडा क्लाइमेट इसको ज्यादा अच्छा लगता है। और दोस्तों लाइट एंड लोकेशन की बात करें दोस्तों, इसको सेमी शेड में रखें। फुल सनलाइट इसको, इसके पत्तों को बर्न कर सकती है, तो आप इसको सेमी शेड में रखें जहां पर, या फिर कोई बड़ा प्लांट है तो बड़े प्लांट के नीचे आप इसको रख सकते हैं। दोस्तों इसकी सोइल की बात करें तो ये वेल ड्रेन सोइल इसको पसंद होती है, acidic soil, जिसका जो पीएच, सोइल का पीएच जो है वो 6.0 से 6.5 तक होना चाहिए। दोस्तों इसके अंदर आप इसकी मिट्टी में ऑर्गेनिक मैटर मिक्स करें ताकि इसका ड्रेनेज सिस्टम अच्छा हो, क्योंकि इसके मिट्टी में ज्यादा पानी खड़ा रहे या फिर मॉइस्चर बना रहे तो वो इसको पसंद नहीं है। ऑर्गेनिक मैटर में आप लीफ कंपोस्ट मिक्स कर सकते हैं, पाइन बार्क ऐड कर पाइन बार्क ऐड कर सकते हैं, जिससे कि पाइन बार्क बहुत धीमे धीमे डिकम्पोज्ड होता है, जिससे कि आपकी मिट्टी एसिडिक बनती है। दोस्तों इसको watering की अगर बात करें तो सोइल में मॉइस्चर बना के रखें। जब पुराना पौधा है, अगर आपने ग्राउंड में लगाया हुआ है तो फिर आप उसमें watering ना करें, और ध्यान रहे कि आपके प्लांट में आ, पानी खड़ा ना हो। और नेक्स्ट है दोस्तों, जब ये फ्लावरिंग पर आता है प्लांट तो उस टाइम इसकी सोइल में मॉइस्चर बना के रखें, मतलब नॉट सोगी, जस्ट मॉइस्चर बना के रखें ताकि इसके जो फ्लावर बड हैं वो अच्छे से ब्लूम कर सकें, क्योंकि जब ये फ्लावरिंग पर होता है तो उस टाइम इसको पानी की जरूरत ज्यादा होती है। अगर फ्लावरिंग पर नहीं होता तो इसकी ज्यादा जरूरत नहीं होती पानी की। दोस्तों इसकी प्लांटिंग टिप्स के बारे में मैं आपसे बात करूं तो Camellia के रूट बॉल को सोइल के सरफेस एरिया के बराबर रखें ताकि ट्रंक के पास पानी खड़ा ना हो। मतलब जैसे कि आ, मैं आपको बताऊं, जैसे ये आपकी आ, लगाया है मैंने पोट में, तो इसका जो ट्रंक है वो सोइल के सरफेस एरिया से थोड़ा ऊंचा होना चाहिए, मतलब इसके आसपास आप मिट्टी लगा दें या फिर रूट बॉल को थोड़ा सा ऊपर रखें ताकि इसके ट्रंक के पास पानी खड़ा ना हो।
नेक्स्ट है दोस्तों इसके अंदर आप पोटिंग मिक्स यूज करें जो Camellia अजेलिया के लिए स्पेशली पोटिंग मिक्स आता है वो आप यूज कर सकते हैं। वो आपको ऑनलाइन मिल जाएगा कि एसिडिक पोटिंग सॉइल कौन सा होता है, वो आपको मिल जाएगा। गंधराज में भी वही यूज कर सकते हैं और Camellia और या फिर अजेलिया, इसमें वही पोटिंग मिक्स यूज होता है, जिसमें आप इसके अंदर आप गोबर खाद ऐड ना करें। इसके लिए दोस्तों क्योंकि ये डिकम्पोज्ड जो गोबर खाद होता है उसको ये ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकता, चाहे वो अजेलिया हो या फिर Camellia हो। इनमें आप यूज करें fertilizer एक आता है दोस्तों, इसमें fertilizer आप फ्लावरिंग के बाद यूज करें या फिर फ्लावरिंग होने से पहले। उसमें आप अपने प्लांट को बैलेंस fertilizer दें, जैसे कि या तो आप एनपीके का बहुत ही लाइट घोल, जैसे कि एक लीटर पानी में एक ग्राम एनपीके डिसॉल्व करके वो आप अपने प्लांट में दे सकते हैं, या फिर रोज मिक्स fertilizer आता है जो कि एसिड एसिड लवर प्लांट के लिए होता है, वो आप अपने प्लांट में दे सकते हैं। एसिड लविंग प्लांट के लिए रोज मिक्स fertilizer स्पेशली बनाया जाता है। दोस्तों इसकी प्रूनिंग की बात अगर करें तो Camellia को बरसात के फूलों के बाद, जैसे बरसात के मौसम में इस पे फूल आते हैं, उनके बाद आप इसकी प्रूनिंग कर दें। प्रूनिंग दोस्तों इसकी सॉफ्ट प्रूनिंग करें या फिर पिंचिंग करें। पिंचिंग दोस्तों क्या होता है, जैसे ये वाला प्लांट है तो इसका जो टॉप एरिया होगा उसको हम पकड़कर इस तरीके से पिंच कर देंगे, मतलब इसका ऊपर का जो बड है वो और ऊपर का लीफ, इसे वो बोलते हैं पिंचिंग मेथड। इसे जहां से हमने पिंच किया है वहां से इसकी दो या तीन ब्रांचेज और निकलेंगी, जिससे कि आपको नेक्स्ट फ्लावरिंग सीजन में आपको ज्यादा फ्लावरिंग मिलेगी। अब नेक्स्ट है दोस्तों प्रोपगेशन। प्रोपगेशन दोस्तों Camellia को सॉफ्ट सॉफ्टवुड कटिंग से और एयर लेयरिंग से तैयार किया जा सकता है। इसके कुछ वैरायटी के सीड बनते हैं, उन सीड को सो करके हम अपने प्लांट तैयार कर सकते हैं। सी सोड सी को सीड को सो करने के लिए आपको एक सोइल आता है, आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं, जिसमें कि या फिर वो आप वेल ड्रेन soil use करें या फिर लीफ कंपोस्ट में आप ग्रो कर सकते हैं। तो सीड आप थोड़े से इसके हार्ड होते हैं तो उनको ग्रो करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन अगर थोड़ा सा जज्बा हो और थोड़ी सी नॉलेज हो तो इसके सीड को ग्रो किया जा सकता है। और दोस्तों क्योंकि सीड इसे ग्रो इसलिए नहीं करते क्योंकि सीड से ग्रो किया हुआ प्लांट टाइम काफी लेता है और इसलिए कटिंग लगाना और एयर लेयरिंग करना बेस्ट समझा जाता है अजेलिया Camellia के लिए। और नेक्स्ट है दोस्तों ब्लूमिंग। दोस्तों जब प्लांट फूल दे रहा होता है तो सोइल में मॉइस्चर बना के रखें, जो मैं आपको पहले बता चुका हूं। और डी बडिंग से फूल का साइज़ भी बढ़ाया जा सकता है। मतलब डी बडिंग किसे बोलते हैं? जैसे एक साथ तीन बड हैं और आपको उसमें से एक दूसरे को जो बड टच कर रहा है, जो एक ही जगह पर दो बड लगे हुए हैं, तो उनमें से आप एक बड निकाल दें। जो अजेलिया के काफी ग्रोवर्स हैं, जो अजेलिया को ग्रो कम, Camellia को ग्रो करते हैं, सॉरी, वो डी बडिंग करते हैं। जैसे एक जगह पर दो बड होंगे तो उनको वो इनमें से एक को निकाल देते हैं ताकि जो ये सारी पावर जो है वो एक बड को मिले और फ्लावर का साइज ज्यादा हो। दोस्तों इसमें बात कर लेते हैं कि इसकी प्रॉब्लम एंड डिजीजेस, इसमें बीमारियाँ क्या क्या आती हैं। दोस्तों इसके अंदर मैक्सिमम दो बीमारियाँ आती हैं, मतलब ज्यादा से ज्यादा दो बीमारियाँ इसमें आती हैं, एक तो स्केल, एक और दूसरा स्पाइडर माइट। दोस्तों इसका सॉल्यूशन क्या है? अगर स्पाइडर माइट और स्केल इस पर आ जाते हैं तो आप जो लिक्विड सोप होता है वो या फिर अल्कोहल का स्प्रे कर सकते हैं। दोस्तों सोप आप जैसे पाँच एम एल लिक्विड सोप, पाँच एम एल नीम ऑयल एक लीटर पानी में मिक्स करें और प्लांट पर स्प्रे करें ताकि स्पाइडर माइट और स्केल जो है वो भाग जाएँ। दोस्तों इस पर केमिकल पेस्टिसाइड आप यूज मत कीजिएगा वरना आपका प्लांट डेड हो सकता है। दोस्तों इसको फंगस से बचाने के लिए डेड हेडिंग और ड्राई फ्लावर पेटल्स को अलग कर देना चाहिए। मतलब जैसे इसके फ्लावर आते हैं तो आप जैसे फ्लावर सूख जाता है तो उसको आप हटा दें वहाँ से ताकि इसके अंदर फंगस की बीमारी भी ना आए। यदि पत्ते पीले पड़ रहे हैं तो इसका मतलब आपकी सोइल का पीएच हाई है। सोइल को टेस्ट कर लें और एडजस्ट करने की कोशिश करें। दोस्तों पीएच सोइल की पीएच को हम टेस्ट कर सकते हैं। ऑनलाइन बहुत ही छोटे-छोटे इक्विपमेंट आए हुए हैं, आपको सोइल टेस्ट करवाने की जरूरत नहीं है। जस्ट आप एक मीटर खरीद लीजिए और अपने प्लांट के पास उसको लगा दीजिए तो वो आपको सोइल का पीएच जो है वो बताता रहेगा कि कितना है। तो आप छह से साढ़े छह के बीच में इसका पीएच रखें। दोस्तों Camellia के पुराने पत्ते येलो होकर कम मात्रा में गिरना एक नॉर्मल है, बट अगर ज्यादा लीफ गिरना एक बीमारी की निशानी है, तो ये चीज आप ध्यान रखें। तो ये थी दोस्तों मेरी आज की Camellia पर वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर, और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ऐसी प्लांट से रिलेटेड इंफॉर्मेशनल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक मुझे इजाजत दीजिए। जय हिंद, जय भारत।
Yeah.